तो क्या आप सभी को पता है कि आप डॉरी मॉन में इंडियांस गौड के रेफरेंस दिये गए हैं। हाँ शौक हो गए होगे लेकिन यहां सिर्फ डॉरी मॉन में ही नहीं बलकि पूरे जपान में इंडियांस गौड को पूजा जाता है। तो आप सभी को उसके बारे में, मैं इस वीडियो में बताऊँगा, तो वीडियो को अभी लाइक कर देना, तो पहले नंबर पीच जो है, वो है देवी, जिनका नाम है दीवा, और इंडिया में इनको कहा जाता है मा सरसेती जो कि आप सभी लोग जानते हो विद्या की देवी हैं और आप लोग यहां पे देख सकते हो कि इनके हाथ में भी वही सेम इंस्ट्रुमेंट है जो कि मा सरसेती के हाथ में भी होता है और जपान के लोग का ऐसा भी कहना है कि हाँ उनके जो गौड्स हैं जिनको पूझा करते हैं वो इंडिया से ही उनके पात आये हैं तो ये काफी जाद अची बात है अब बात करते हैं दूसरे नमबर की इनका नाम काफी अजीब सा है लेकिन इंडिया में इनको काम देव के न और वो है गौड शिवा तो यहां पर देख सकते हो कि या जपान में गौडशिवा को कैसा दिखा गया है और ऐसा कहा जाता है कि जो जापान वाले जुद्छ शिवा है वो खुशी और पैसा देते हैं हाँ जानता हो केडिकरी इनकी काफी अलग सी है तो अब बात करते हैं यानि लश्चमी जी तो इंडिया में लश्चमी जी को कुछ ऐसा दिखा गया है और वहीं दूसरी साइड जपान में कुछ ऐसा मतलब यह तुम लोग देख रहे हो मतलब इंडिया में भी कमल के ऊपर खड़ी हैं और जपान में भी बस उनकी ड्रेस और आइस चेंजीज हैं अब बात करते हैं नेक्स्ट इंड्र तो आप जानते हो गौड इंड्र इंडिया में कैसे दिखाए गए हैं चुकि एक हाती के ऊपर है और वहीं दूसरी साइड जो जपान की गौड इंड्र है वो भी हाती के ही ऊपर है बस उनकी आइस और कपड़े चेंज कर दे गए हैं यानि बाकी चार सर और एक जानवर के उपर बैठे हुए और वहीं दूसरी साइड जपान में भी सेम टू सेम ऐसा ही है यानि सर और पूरा जैसी कलश और कमल के उपर बैठे हुए जो कि काफी चादा जीब और बहुत ही अच्छा लगता है अब बात करते हैं नेक्ट यान गनेश जी तो जपान में गनेश को बहुत ही कम दिखाया जाता है जैसे कि इंडिया में आपको हर एक घरों में मंदिरों में गनेश जी की फोटो और मुर्तिया देखने को मिल जाएंगी लेकिन जपान में इनको बहुत ही कम और मस्त लगती है तो आपको ये बात तो पता है डॉइमोन के एपिसोड में मोविस में गौड बुद्धा को कितनी बात दिखाया जाता है उनकी मुर्तियां बहुत बार दिखाया जाती है लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो गौड बुद्धा है वो इंडिया से बिलॉंग करते थे जो कि यह काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोगों को यह बात पहले से पता होगा लेकिन यह आप तो यह बात सोच सकते हो कि जपान और चाइना में भी इनको बहुत जादा फॉलो करा जाता है जो कि खुद इंडिय से आये थे और वो इंडिया से बिलॉंग करते हैं लेकिन यहां पे भी चाइना वालों को अपने चींचू लगा के उनको चाइनीज बना देना मतलब क्या ही बोल सकते हैं अब हम उनको और सबसे ज्यादा अच्छा आपको कौन सा पार्ट लगा जलूर से कमेंट बॉक्स मे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तके लिए टाटा बाई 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 जार सायो नारा